हेलो गाइस, मैं मोहित आज आप सबके सामने एक नई वीडियो लेकर आया हूँ जो एसएससी के एग्ज़ाम से रिलेटेड है। एसएससी के एग्ज़ाम से रिलेटेड है chsl, जो कि 17 मार्च को हुआ था। शिफ्ट 2 का पेपर है, शिफ्ट 2 का। तो स्टार्ट करते हैं, मैथ का सेक्शन स्टार्ट करते हैं, ठीक। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? First question, which company manufactured highest number of mobiles all over year, ठीक है, मतलब कौन सी कंपनी सबसे ज़्यादा मोबाइल मैन्युफैक्चर कर रही है इन सभी में। तो ये 2017 का ब्लू लाइन है, 2018 का ऑरेंज एंड 2019 का ग्रे। तो पहले 2017 वाले में देख लें कौन सा ज़्यादा कर रहा है। 59, 62, ये इससे ऊपर चला गया, ये ऊपर चला गया सबसे, और ये तो कम हो गया, ठीक है। तो नेक्स्ट ऑरेंज में 65, 67 ऊपर चला गया, 71, 71। तो दोनों में अभी तक ये हाई, हाईएस्ट है। थर्ड में देखते हैं 68, 72, 74। तो तीनों में क्या है सबसे ज़्यादा ये है। तो इसका <clears throat> इसका मतलब आंसर क्या आएगा अपना, सी थ्री आएगा। और सबसे कम पूछ ले तो सबसे कम आएगा सी फोर, ठीक है। तो इसमें सबसे ज़्यादा पूछा तो आपका सी थ्री आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच कंपनी, ठीक है, highest increase in fact manufacturing from 2017 से 18, मतलब कौन सी कंपनी 2017 से 18 में सबसे ज़्यादा कर रही है। तो 2017 ब्लू लाइन है, 2018 ऑरेंज लाइन। तो इस मैप में देखें तो, ग्राफ में देखें तो, तो यहाँ 6 का डिफरेंस, यहाँ पर 5 का डिफरेंस, यहाँ पर 3, यहाँ पर भी 3। तो सबसे ज़्यादा किसके बीच में डिफरेंस है, सी वन के बीच में डिफरेंस है, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा, सी वन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि सी अच्छा C P of 25 article, तो सी पी ऑफ 25 लिख दें इज इक्वल टू किसके इक्वल है, S P of 35 article. तो कट कर देंगे 5 7, तो सी पी एस पी नीचे ले आ देंगे इसको डिवाइड में, और इधर सेवन बाई फाइव कर देंगे, ये इज इक्वल टू है सेवन बाई फाइव। तो इसका मतलब सी पी मेरा सेवन हुआ, एच पी मेरा फाइव हुआ। सात सात में ख़रीदा, फाइव पाँच में बेचा, तो हमारा लॉस हुआ दोनों इस कंडीशन में, ठीक है। तो प्रॉफिट के ऑप्शन तो कट गए। तो कितने का लॉस हुआ, टू का, कितने पर, सी पी पर, सेवन पर, इंटू सौ। तो टू हंड्रेड अपॉन सेवन कितना हो जाएगा, twenty eight point five seven. तो आपका option A is right answer. Next question, cosec A इतना है, तो कोसेक पाइथागोरस थ्योरम में चलेंगे तो कोसेक क्या होता है, कोसेक होता है एच अपॉन पी। तो पी की वैल्यू सेवन है, एच की वैल्यू ट्वेंटी फाइव, तो पाइथागोरस थ्योरम से इसकी बेस निकाल देंगे ट्वेंटी फोर। तो टेन मेरा क्या होता है, टेन होता है पी अपॉन बी, तो पी कितना मेरा सेवन और बी कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, आपका राइट आंसर होगा seven upon twenty four. Next question बोला कि इनमें से कौन सा triangle right angle triangle measure नहीं करता। तो ये भी राइट एंगल ट्रायंगल है, ये भी है, ये भी, क्योंकि इन तीनों में हमारा क्या लगा हुआ पाइथागोरस थ्योरम लगी हुई है। तो पाइथागोरस थ्योरम किसमें लगती है, ओनली राइट एंगल ट्रायंगल में लगती है। अगर हम इसको पाइथागोरस फर्स्ट ऑप्शन को पाइथागोरस थ्योरम से लेंगे तो <clears throat> बड़ी साइड का स्क्वायर इज इक्वल टू दोनों छोटी साइडों का सम का स्क्वायर कर देंगे, क्या इक्वल आएगा eighty one is equal to twenty five plus sixty three. तो ये साइड तो एट्टी वन है, दूसरी साइड कितना होगा एट एट एट्टी एट होगा, तो ये नहीं बनाएगा राइट एंगल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कितना टाइम एक घोड़ा ले रहा है किसमें, स्क्वायर फील्ड के जिसकी साइड ये है उसकी स्पीड ये है, ठीक है। टाइम निकालना है ना, तो टाइम निकालने के डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। तो डिस्टेंस मेरी किसमें है, मीटर में, हमें किलोमीटर में बनानी है, one seventy five upon one hundred कर देंगे। तो इसके अराउंड बोला मतलब चारों तरफ, ये इसकी एक साइड है, दो साइड एक सौ पचहत्तर, तीसरी साइड भी एक सौ पचहत्तर, फोर्थ साइड भी एक सौ पचहत्तर, तो इसका मतलब चार से मल्टीप्लाई कर देंगे इसको। तो कट करेंगे तो टू फिफ्टी, तो पच्चीस से कट करेंगे ये टेन, ये सेवन टाइम्स, तो आपका क्या आंसर आया सेवन अपॉन टेन आया है, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये तो डिस्टेंस आ गई, डिवाइड बाई फिफ्टीन, क्योंकि स्पीड टाइम क्या होता है, distance upon time, sorry speed. तो सात अपॉन दस इंटू फिफ्टीन, तो मेरा कितना आया टाइम, सात अपॉन एक सौ पचास। ये कौन सा टाइम, ये आर का टाइम है, और हमने किसमें चेंज करना, सेकंड में। सेवन अपॉन एक सौ पचास गुना थ्री सिक्स जीरो जीरो, तो हम इसको कट करेंगे तो <clears throat> फोर सॉरी ट्वेंटी फोर पे कट हो जाएगा, ठीक है। तो सेवन इंटू ट्वेंटी फोर कितना होता है, वन सिक्सटी एट आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है पी और क्यू अलग अलग दस, पी दस दिन में करेगा, क्यू पाँच दिन में करेगा। एलसीएम कितना है दस, तो पी की फ्रीक्वेंसी कितनी है टू सॉरी वन, और क्यू की एफिशिएंसी कितनी है टू। अब बोला क्यू ने दो दिन काम किया, तो दो दिन काम किया, एक दिन में दो करता है, दूसरे दिन भी चार ख़त्म कर देगा और छोड़ दीजिए, तो मतलब <clears throat> बाकी बचे हुए काम को पी कितने दिन में करता है, ठीक। तो दस काम था, चार तो क्यू कर चुका, तो टेन माइनस फोर तो सिक्स बच गए, तो एफिशिएंसी पी की कितनी होगी वन, तो ये कितने दिन में काम कर देगा, सिक्स डे में काम कर देगा रिमेनिंग। एक चेयर उसका सीपी है कितना, ये सीपी है आपका और ये प्रॉफिट परसेंट है, तो एसपी निकालने, तो एसपी का क्या फार्मूला होता है, सीपी गुना 100 प्लस प्रॉफिट, तो 122 अपॉन हंड्रेड। अगर आपको इसको सोल्व करो तो आपके पास क्या जाएगा, ninety five seven point seven answer आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक दुकानदार ने पेन लिए जो कि 28 में है, सीपी कितना है 28 और एसपी कितना है 40।
ठीक है, तो प्रॉफिट बताना है, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना, ट्वेल्व। प्रॉफिट निकालने के लिए S P minus C P divide by C P into hundred कर देंगे, तो फोर्टी फोर सेवन, तो थ्री हंड्रेड अपॉन सेवन। तो आप इसको सोल्व करोगे तो ये फोर्टी टू पॉइंट समथिंग जाएगा, तो आपका third option is right. Next question, एक कार 105 किलोमीटर तीन घंटे में ट्रेवल करती है, वही ट्रेन दो सौ बावन किलोमीटर चार घंटे में करती है, तो इनकी स्पीड का रेशियो बताना है। तो डिस्टेंस अपॉन टाइम कर देंगे तो स्पीड का रेशियो आ जाएगा। तो S speed of car ratio speed of train कर दें, तो कार की डिस्टेंस 105 है और टाइम कितना थ्री रेशियो, ट्रेन की distance 252 divide by time four। तो इसको सोल्व करेंगे तो ये कितना आएगा 35, इसको सोल्व करेंगे तो ये कितना आएगा 63। अब इसको सेवन से काटेंगे तो ये फाइव टाइम्स ये हो गया और ये नाइन टाइम्स, तो ये आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसका डायमीटर ट्वेल्व इंचज है, ठीक है, इंच से सेंटीमीटर बना तो एक इंच, एक इंच कितने के बराबर होता है, two point five four centimetre के बराबर होता है, ठीक है। तो, तो रेडियस कितना हो जाएगा सिक्स, तो सिक्स ये कितने के बराबर हो जाएगा fifteen point two four centimetre, ठीक है। तो सरकमफ्रेंस का फार्मूला पुट कर देंगे टू पाई आर, ये सिक्स क्या है, ये आर है, ठीक है। तो two into twenty two upon seven into fifteen point two four, अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो ninety five point seven nine four आया मेरा, तो बाकी आप देख लेना, option four is right answer. Next question, बोला कि one fifth of one fourth number, one fifth of one four of number कितना है, थर्टी फाइव है। तो इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी। तो उस x की वैल्यू में हमने क्या निकालना है, सेवन एट्थ निकालना है, ठीक है, ये सोल्व करना। तो फोर से टू टाइम्स फाइव उधर चला जाएगा thirty five, x is equal to thirty five into thirty five divide by two. Thirty five का स्क्वायर होता है twelve twenty five by two, तो इसको सोल्व करोगे तो six one two point five आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला, सी वन से सी फोर का रेशियो बना बताना, सी वन और सी फोर का। तो <clears throat> सी वन के इन तीनों का, इन तीनों को ऐड करेंगे तो कितना होगा मेरा, इन तीनों को ऐड करेंगे तो fifty nine plus sixty five plus sixty eight, one ninety two होगा, ये सी वन का होगा, ठीक है। और सी फोर का कितना होगा, इन तीनों को ऐड करेंगे fifty nine plus sixty two plus sixty five, one eighty six होगा। इसका रेशियो निकालना हमने, तो सिक्स से डिवाइड करेंगे तो सीधा सिक्स से डिवाइड करते हैं, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ठीक है, एंड सिक्स थ्री जा एंड सिक्स वन जा, तो thirty two ratio thirty one answer आएगा आपका, ऑप्शन फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला कि sine theta plus cos theta का square whole square is equal to two बनाता है, थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो थीटा की वैल्यू एक तो हमने जीरो नहीं माननी, ठीक है, और नाइन्टी भी नहीं माननी, तो जीरो कट कर दो, ये नाइन्टी होता है पाई बाई टू, ये आपका फोर्टी टू होता है, तो नाइन्टी के बीच में है ये, सॉरी सॉरी फोर्टी टू नहीं फोर्टी फाइव होता है, और ये नाइन्टी के बीच में तो वन एट्टी तो कभी नहीं आ सकता, तो आपका ऑप्शन एक ही बचा है थर्ड। अगर आप इसको पुट करोगे तो sine forty five plus cos forty five की वैल्यू निकाल ली हमने, इसका स्क्वायर कर दिए तो वन बाई रूट टू इसकी वैल्यू होती है, इसकी भी क्या होती है वन बाई रूट टू।
टू अपॉन रूट टू का स्क्वायर, तो रूट टू से टू कटेंगे तो रूट टू आ जाएगा ऊपर, और इसका स्क्वायर कितना होगा, टू होगा। तो आपका two option is right answer. Next question बोला कि लेंथ और ब्रेथ ये है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस एट है, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मेरा इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना, टू, ठीक है, और ये टू किसके बराबर, एट के बराबर, तो मतलब, मतलब कितना हुआ, फोर मल्टीप्लाई हुआ। तो यहाँ पर मेरी लेंथ कितनी, फाइव, और ब्रेथ कितनी है, थ्री। तो यहाँ पर फोर मल्टीप्लाई हुआ तो इस इनके साथ भी फोर को मल्टीप्लाई कर देंगे तो अपनी लेंथ और ब्रेथ आ जाएगी, ये ट्वेंटी ये ट्वेल्व। अब क्या बोला कि एरिया निकालना, एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, तो ट्वेंटी इंटू ट्वेल्व कितना होगा, टू फोर्टी आपका right answer. Next question, cos two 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 five, ठीक है, ये निकालना है। तो इसको निकालने के लिए हमें क्वाड्रेंट की ज़रूरत पड़ेगी। क्वाड्रेंट क्या हुआ है, ये मेरा फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं एंगल, तो यहाँ इस क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट में बनेगा। तो थर्ड, थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होता है, कोस पहले तो देखो पॉजिटिव कहाँ का होता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव है और फोर्थ क्वाड्रेंट में पॉजिटिव, बाकी इन दोनों में नेगेटिव। तो आपका एंगल कुछ यहाँ बनेगा, ये टू टू फाइव, तो इसका मतलब नेगेटिव आंसर आएगा, तो पॉजिटिव वाले को कट कर दिए। अब तो, तो ये 180 की लाइन है, 180 से कितना ज़्यादा है, 45 ज़्यादा है, तो माइनस कोस 45 लिख देंगे इसको, ठीक है। तो माइनस कोस 45, तो minus one by root two, minus one by root two की वैल्यू निकालनी है, जो क्या आएगा minus one upon one point four one. तो आपको सोल्व क्या करना, minus one hundred upon one forty one. अगर आप इसको सोल्व करोगे तो जीरो पॉइंट सेवन समथिंग आएगा, जो कि ऑप्शन फोर में है, माइनस का आएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोला कि लता ने इतने रुपए डिपॉजिट किया है ग्यारह परसेंट पर, ठीक है? तो इंटरेस्ट कितना होगा एक साल के बाद? तो कौन सा इंटरेस्ट है? एस आई ठीक है? तो एस आई का फार्मूला क्या था? P R T divide by hundred. तो पी कितना मेरा? ये पी की वैल्यू है तो ये आर हो गई और टी ये रहा वन ईयर, ठीक है? तो हम इसको सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा मेरा? डबल ज़ीरो डबल ज़ीरो कैंसिल, तो इसको सोल्व करेंगे थ्री एट फाइव ज़ीरो, ये आपका आंसर होगा। Next question, equation of circle बतानी जिसकी सेंटर ये है, रेडियस ये है। तो इसका एक फार्मूला होता है, क्या होता है कि ये ये तो मेरा एच होता है वन और के क्या है मेरा दूसरा पॉइंट, ठीक है। तो फार्मूला तो ये आपकी रेडियस हो जाएगी। तो इसका फार्मूला क्या लगाते हैं, एक्स माइनस एच का square plus y minus k का square is equal to radius का स्क्वायर। अगर आप इसको सोल्व करोगे तो आंसर मेरा ये आ जाएगा बिल्कुल करेक्ट। चलो सोल्व करते हैं। तो x minus one का होल स्क्वायर प्लस वाई के क्या माइनस में तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा two square is equal to four का स्क्वायर। तो x square plus one minus two x plus y square plus four plus four y is equal to sixteen. तो इसको सोल्व करेंगे तो तो मेरा एक्स स्क्वायर आ गया, ठीक है, वाई स्क्वायर आ गया, माइनस टू एक्स भी आ गया और प्लस फोर वाई भी आ गया, प्लस फोर वाई। ये पहले ऑप्शन में चेक कर लिया, बाकी आगे को हम बाद में सोल्व करेंगे। तो प्लस माइनस प्लस प्लस ये गलत हो जाएगा, प्लस प्लस ये भी गलत हो जाएगा, प्लस माइनस प्लस इसमें है। चलो ठीक है, अब सोल्व करना पड़ेगा, थर्ड और फोर्थ में है। तो वन आ जाएगा इस साइड, तो ये आपका ऑप्शन नंबर फोर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोला कि फाइव स्टेशन है रेलवे लाइन पर, ठीक है, तो डिफरेंट जर्नी की टिकट की क्या नंबर होंगे रेलवे अथोराइज द्वारा। तो फाइव स्टेशन, अगर ये five station one two three four five, तो इस पर आप खड़े हो, ये तो आपके तरफ आपके पास से टिकट बुक हो गई। अब टिकट बुक कितने में होनी चाहिए इन चारों में ना, तो पहले फाइव इंटू फोर कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी। या फिर इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करना चाहिए, एक कम करके उसकी मल्टीप्लाई कर देना, आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी कंपनी कम मोबाइल बनाती है सभी सालों में? तो मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में बताया था कि सी थ्री जो है सबसे ज़्यादा बनाती है, सी फोर लिस्ट बनाती है, आपका सी फोर आंसर आ जाएगा। Next question, volume of sphere, तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर होता है four by three pi r cube, तो फोर बाई थ्री तो आप इसको सोल्व करो तो आपका फर्स्ट ऑप्शन is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा नंबर डिविजिबल बाई फोर है? ठीक है, चार का डिविजिबल रूल क्या होता है कि, कि लास्ट के टू डिजिट्स चार से डिवाइड होने चाहिए, लास्ट के टू डिजिट देखना हर एक ऑप्शन में। तो फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर चार से डिवाइड नहीं होगा, एट्टी टू भी नहीं होगा, थर्टी फोर भी नहीं होगा, तो थर्टी सिक्स होता है, तो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड राइट होगा। लास्ट के टू डिजिट्स चार से डिवाइड होने चाहिए। Next question, two apple three kiwi thirty seven रुपये में है, ठीक है, तो two apple plus three K is equal to thirty seven and four apple five kiwi sixty seven, four apple plus five kiwi is equal to sixty seven.
तो मैं ऊपर वाली इक्वेशन में फोर एप्पल लाना चाहता हूँ तो टू से मल्टीप्लाई कर दूँगा पूरे इक्वेशन को। पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो four A plus six K is equal to seventy four. नीचे क्या आ जाएगा? Four A plus five K is equal to sixty seven. Sign seven, इसकी वैल्यू क्या आ गई? के की वैल्यू सेवन। ठीक है, अब हमें ए की वैल्यू निकालनी है कि क्या होगी। फ़र्स्ट वाले इक्वेशन में पुट कर देते हैं इस इक्वेशन में, तो two into A plus three into K है ना, के की जगह सेवन पुट कर रहा हूँ, थर्टी सेवन। तो two A plus twenty one is equal to thirty seven, तो टू ए कितना आ जाएगा? सिक्सटीन। ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी? आठ। मतलब एक एप्पल आठ में है और एक कीवी सात में। देखते हैं कितने के पूछा है। What will be the total cost of, अच्छा वन एप्पल और वन कीवी की पूछा है, तो one apple plus one kiwi ही पूछा है कितना रेट होगा। तो दोनों को ऐड कर दो, सेवन प्लस सॉरी कीवी का सेवन है प्लस एप्पल का आठ, तो मेरा कितना आंसर आएगा? Fifteen answer. Next question, if a number it is divided by three, ठीक है, तीन से डिवाइड करता है और रिमाइंडर कितना आएगा? टू, तो वो नंबर कौन सा होगा? फाइव, वो नंबर फाइव होगा। अब क्या बोला कि यदि उस नंबर में फाइव को ऐड कर दिया जाए, उस नंबर में फाइव को ऐड कर दिया तो टेन आ गया, ठीक है, डिवाइडेड बाय थ्री, इसको तीन से डिवाइड कर देते हैं तो रिमाइंडर पूछा कितना आएगा, तो रिमाइंडर कितना आएगा? थ्री थ्री नाइन, तो आपका रिमाइंडर कितना आएगा? वन आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, थ्री आइटम की प्राइस ये है और प्राइस अलग अलग रेट के हैं इस टाइप के, ठीक है। तो एवरेज निकाल लेंगे, एवरेज ही है तो टोटल निकालेंगे three into four two one four two six five, ये आपका टोटल प्राइस आ जाएगा। अब इनको टोटल करना है तो टोटल कितना ये ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन सम है तो डिवाइड बाई ट्वेंटी सेवन कर देंगे तो ये आपका कितना आ जाएगा नाइन, और ये आपका कितना आएगा एक की बराबर, एक की वैल्यू की वन फाइव एट फाइव, तो वन फाइव एट फाइव से सबसे सभी को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमें क्या पूछा, किफ़ायती पूछा, तो किफ़ायती कौन सा इलेवन वाला, तो इसके साथ हम इलेवन की मल्टीप्लाई कर देंगे, जो कि क्या आंसर आएगा इलेवन फाइव जब इलेवन एट चार फोर सेवन वन, सत्रह हज़ार चार सौ पैंतीस रुपया, ये आपका आंसर होगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, have a nice day, जय हिंद।